बदलते बनारस की झलक जानने हेतु त्रिपुरा से पत्रकारों का नौ सदस्यीय दल काशी पहुँचा।
भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के पत्र सूचना विभाग अगरतला एवं लखनऊ द्वारा संयुक्त तत्वावधान में त्रिपुरा से पत्रकारों का एक दल 10 से 14 जनवरी तक विकसित भारत के तहत किए गए कार्यों और बदलते बनारस की झलक जानने के उद्देश्य से वाराणसी पधारा। वाराणसी आगमन पर वाराणसी के मंडलायुक्त कौशल राज शर्मा से मुलाकात की, जिसमें मंडलायुक्त ने उनको काशी विश्वनाथ मंदिर के बदले स्वरूप से वाराणसी की आर्थिक दशा के साथ साथ धार्मिक गतिविधियों की बदलती दशा पर उनको जानकारी प्रदान की। इसके अलावा उन्होंने वाराणसी के बुनकरों, घाटों, सारनाथ सहित अन्य दर्शनीय स्थलों के बारे में भी जानकारी प्रदान की और बताया कि वो लोग इसका अवलोकन अवश्य करें और अपने माध्यम से इसकी रिपोर्ट भी तैयार करें। नौ सदस्यीय ये दल ग्रामीण क्षेत्र में विकसित भारत यात्रा के तहत लगाए गए कैंपों का भी अवलोकन करेगा। इस अवसर पर वाराणसी के मुख्य विकास अधिकारी हिमांशु नागपाल ने दल के सदस्यों को वाराणसी में विकसित भारत अभियान के तहत लगाए गए कैंपों के साथ साथ इसका लाभ प्राप्त करने वाले लाभार्थियों के बारे में भी जानकारी प्रदान की और बताया कि किस प्रकार से वाराणसी में इसको आयोजित किया गया।
दल आया हुआ है, अभी आपने उनको ब्रीफ किया, आखिर कितने सदस्य हैं और इनका मूल उद्देश्य क्या है यहाँ पे आने का?
त्रिपुरा प्रदेश से पीआईबी जो भारत सरकार की एजेंसी है उसके माध्यम से वहाँ के काफ़ी नामित पत्रकार वाराणसी आए हैं और ये एक कार्यक्रम है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग का, जिसमें अलग अलग प्रदेशों के पत्रकारों को और जो हमारे पत्रकारिता से जुड़ी हुई फिगर्स हैं उनको दूसरे प्रदेशों में भेजा जाता है ताकि भारत के बारे में वे ज़्यादा समझ सकें। इसी प्रकार से त्रिपुरा से एक दल आया हुआ है जिसमें 20 से ज़्यादा वहाँ के बड़े पत्रकार शामिल हैं और त्रिपुरा के अधिकारीगण उनके साथ हैं। वाराणसी को बदलते हुए कैसे बेसिकली देखा जाए उसको समझने के लिए वे आए हैं और ये जो विकसित भारत संकल्प यात्रा उसके अंतर्गत किया जा रहा है। ये दो महीने में ही ये इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के काफ़ी दल एक दूसरे प्रदेशों में जाएंगे। वाराणसी का सौभाग्य है कि यहाँ पे समझने के लिए त्रिपुरा प्रदेश के लोग आए हैं। उन्हीं के दल के लोगों के साथ अलग अलग अधिकारियों के इंटरेक्शन किए जा रहे हैं और साथ ही वो सब चीज़ें दिखाई जा रही हैं जो विकसित भारत के अंतर्गत वाराणसी में बदलाव लेके आई हैं। उसमें जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर के कार्य हुए हैं, जितने स्मार्ट सिटी के कार्य हैं, जितने धार्मिक, पर्यटन संबंधी, संस्कृति संबंधी या अन्य विभागों के जो कार्यक्रम यहाँ पे लागू हुए हैं, उन सब की जानकारी दी जा रही है। शहर की डिफरेंट व्यवस्थाओं को समझाने के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र में भी विकसित भारत संकल्प यात्रा उनको दिखाई जा रही है और यहाँ के गाँव के बारे में कैसे लोग यहाँ जीवन जीते हैं, कैसे उन्हें योजनाओं का लाभ मिला है और कैसे उनका जीवन उसके माध्यम से परिवर्तित हुआ है, वो सब डेमोस्ट्रेट किया जा रहा है। ये एक प्रयास है दिखाने का कि वाराणसी को त्रिपुरा के लोग भी समझ सकें और यहाँ के बदलाव किस प्रकार से आए हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने किस विजन से यहाँ दस वर्ष में बदलाव की क्रांति को लागू किया है, उसको समझ सकें और अपने प्रदेश में जाके अपने प्रदेश के शहरों को भी मोटिवेट कर सकें कि वे भी इतनी तेज़ गति से बदलाव ला के अपने आप को विकसित बनाएं।
बहुत ही अच्छे नंबर्स में गांव में इसकी पार्टिसिपेशन हो रही है। हर गांव के अंदर एक हज़ार से ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेशन अब तक हमने नोटिस किया है। हर स्कीम के लिए जो स्टॉल्स लगाए जा रहे हैं उसमें भारी संख्या में लोग इसमें आ रहे हैं और इसके साथ साथ जो एक्टिविटीज़ गांव में की जाती है, चाहे मेरी कहानी मेरी ज़ुबानी, धरती कहे पुकार की स्किट हो, अवार्ड पार्टिसिपेशन सेरेमनी हो, क्विज़ इवेंट हो, इसमें भी बहुत ही अच्छी संख्या में लोगों का पार्टिसिपेशन हो रहा है। हर योजना में जिसमें भी ये गाँव में वैन जा रही है, पंद्रह से बीस लोग ज़रूर इसमें अपना एनरोलमेंट करा रहे हैं, तो गाँव के लोगों को इससे बहुत फ़ायदा हो रहा है। जो योजनाओं के लिए उनको लंबे लंबे चक्कर लगाने पड़ते हैं, अब गाँव में ही इनको उन योजनाओं का सैचुरेशन जो हो माननीय प्रधानमंत्री जी का एक मकसद है और माननीय मुख्यमंत्री जी का एक संकल्प है, उसके तहत ये वैन गांव में जाकर योजनाओं का लोगों को लाभ दे रही है। साथ ही साथ हेल्थ कैंप जो लगाए जा रहे हैं, जो गांव के लोगों की चिकित्साई समस्याएं होती थी, तो उसको लेकर बहुत ही अच्छा एक रिस्पांस आ रहा है और 200 से 250 लोग हर कैंप में इसमें अपना हेल्थ चेकअप करा रहे हैं, आयुष्मान कार्ड्स अपने बनवा रहे हैं, अनीमिया स्क्रीनिंग करा रहे हैं और ट्यूबरक्लोसिस स्क्रीनिंग करा रहे हैं। तो एक जो ट्रांसफॉर्मेटिव रिजल्ट्स गांव के लिए एक माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा सोचे गए हैं, उसकी परिकल्पना बनारस में करने का प्रयास हमने किया और हमें एक सौभाग्य प्राप्त हुआ कि माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा स्वयं दो दिन विकसित भारत यात्रा में varanasi में पार्टिसिपेट किया, जिसका परिणाम ये रहा कि हर व्यक्ति, हर टीम का आदमी, हर कर्मचारी बहुत मोटिवेटेड है और बढ़ चढ़ कर सभी लोग इस यात्रा में हिस्सा ले रहे हैं।